हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम लोग जीके के 25 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। आप इस वीडियो का Free PDF file भी डाउनलोड कर सकते हैं जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या तो फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहां से भी फ्री में आसानी से इसका PDF फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और पहला क्वेश्चन है, भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? तो स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था वह था आंध्र प्रदेश। इसका गठन कब हुआ था? 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को। और किस भाषा के आधार पर इसका गठन किया गया था? तो तेलुगु भाषा के आधार पर इसका गठन किया गया था। भाषा के आधार पर राज्यों की गठन की मांग को देखते हुए तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में ही राज्य पुनर्गठन आयोग नियुक्त किया। अब यहाँ से क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे फजल अली। कौन थे? फजल अली। राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पास किया गया? जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में पास किया गया। इसके अनुसार भारत में चौदह राज्य एवं छह केंद्र शासित प्रदेश स्थापित किए गए थे। तो आप इन सभी चीज़ों को याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार पाया जाता है? तो वह पाया जाता है जलोढ़ मिट्टी का, एलुवियल सॉइल का। यह नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी है। यह मिट्टी भारत के लगभग तैंतालीस परसेंट क्षेत्रफल पर पाई जाती है। यह दो प्रकार की होती है, बांगर और खादर। पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर तथा नई जलोढ़ मिट्टी को खादर कहा जाता है। जलोढ़ मिट्टी उर्वरता के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छी मानी जाती है। इसमें धान, गेहूं, मक्का, तिलहन, दलहन, आलू इत्यादि फसलें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो एथिल एल्कोहल का आईयूपीएसी नाम है एथेनॉल, यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, यूरोप को एशिया से अलग करता है। तो देखिए, यूरोप को एशिया से यूराल पर्वत, काकेशस पर्वत, कैस्पियन सागर, ये तीनों ही अलग करते हैं। ये तीनों जो हैं यूरोप और एशिया के बॉर्डर पर, बॉर्डर पर स्थित हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। अगला प्रश्न है, हैजा यानी कॉलेरा के जीवाणुओं की खोज किसने की थी? तो हैजा के जीवाणुओं की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी, ठीक है। उस जीवाणु का नाम क्या है जिससे हैजा होता है? तो उसका नाम है विब्रियो कॉलेरी। हैजा से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? आंत है, ठीक है। हैजा से आंत प्रभावित होता है। क्षय रोग यानी टीबी के जीवाणुओं की खोज भी रॉबर्ट कोच ने ही की थी। टीबी किस जीवाणु से होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु से होता है। और टीबी से कौन सा अंग प्रभावित होता है? फेफड़ा प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है, सूर्य में ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया का नाम क्या है? यानी सूर्य में ऊर्जा का निर्माण किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? तो वह होता है नाभिकीय संलयन प्रक्रिया के द्वारा, ठीक है। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह भी नाभिकीय संलयन पर ही आधारित है। अच्छा, परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर और परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित है। अगला प्रश्न है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है तथा लोकसभा उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र लोकसभा अध्यक्ष को देता है। अभी वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला है और इनका निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? राजस्थान का कोटा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूध खट्टा होने पर कौन सा एसिड बनता है? तो दूध खट्टा हो जाने पर या जो है दूध खट्टा होने पर लैक्टिक एसिड बनता है, ठीक है। यानी खट्टे दूध में कौन सा एसिड पाया जाता है? लैक्टिक एसिड बन, लैक्टिक एसिड पाया जाता है। अगला प्रश्न है, दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? तो दूध की शुद्धता लैक्टोमीटर से मापी जाती है। हाइड्रोमीटर से जो है द्रवों का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात किया जाता है, जबकि थर्मामीटर से जानवर या मनुष्य के शरीर के तापमान को मापा जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में रसगुल्ले को जीआई टैग दिया गया है, यह किस राज्य की लोकप्रिय मिठाई है? तो देखिए, अभी हाल ही में रसगुल्ले को जीआई टैग दिया गया है, यह जो है यह उड़ीसा राज्य की लोकप्रिय मिठाई है। जीआई टैग क्या होता है? तो जीआई टैग किसी वस्तु आ, आ, किसी वस्तु के किसी खास क्षेत्र या इलाके में विशेष होने की मान्यता देता है, विशेष पहचान देता है। यह जीआई टैग का फुल फॉर्म क्या होता है? तो जीआई टैग का फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग, ठीक है। तो आप इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा। और रसगुल्ला जो है यह उड़ीसा राज्य की लोकप्रिय मिठाई है, जिसे अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेशर कुकर में चावल जल्दी पकता है क्योंकि क्योंकि उच्च दाब पर जल के क्वथनांक को बढ़ा देता है, ठीक है। क्योंकि उच्च दाब जल के क्वथनांक को बढ़ा देता है, इसलिए प्रेशर कुकर में चावल जल्दी पकता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, स्मॉग किसका मिश्रण है? तो स्मॉग जो है धूम्र यानी स्मोक और कोहरे का मिश्रण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, किस देश में विश्व की पहली हाइड्रोजन संचालित रेलगाड़ी का परिचालन आरंभ किया गया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जर्मनी। जर्मनी विश्व का ऐसा पहला देश है जहां पहली हाइड्रोजन संचालित रेलगाड़ी का शुभारंभ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैटरी में निम्नलिखित में से किस एक अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल का। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है H two S O four, H two S O four होता है। और रसायनों का राजा किसे कहा जाता है? तो रसायनों का राजा सल्फ्यूरिक अम्ल को ही बोला जाता है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अमेरिका एवं कनाडा की सीमा पर स्थित जलप्रपात कौन सा है? तो वह है नियाग्रा जलप्रपात, ठीक है। नियाग्रा जलप्रपात जो है यह संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की सीमा पर स्थित है, बॉर्डर पर है। नियाग्रा जलप्रपात कौन सी नदी पर स्थित है? सेंट लॉरेंस नदी पर स्थित है। एंजिल जलप्रपात जो है यह एंजिल जलप्रपात यह किस देश में स्थित है? तो यह वेनेजुएला में है, दक्षिण अमेरिका में। और यह विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। कौन? एंजिल जलप्रपात। एंजिल जलप्रपात यह कौन सी नदी पर स्थित है? तो यह कैरोनी नदी पर स्थित है। विक्टोरिया जलप्रपात जो है यह कहाँ पे है? तो यह अफ्रीका महादेश में है, जिम्बाब्वे और जाम्बिया की सीमा पर। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? जैम्बेजी नदी पर स्थित है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ब्रिटेन और भारत सरकार दोनों के किसी विशेष विषय पर रिपोर्ट को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, व्हाइट पेपर के नाम से। व्हाइट पेपर जो है ब्रिटेन और भारत सरकार दोनों के द्वारा जारी रिपोर्ट एवं सरकारी दस्तावेज है, जिसके माध्यम से सरकार किसी सूचना प्रस्ताव आदि को जारी करती है। ग्रीन बुक जो है यह इटली और ईरान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन है। ग्रे बुक बेल्जियम व जापान की सरकारी रिपोर्ट या प्रकाशन है, जबकि ज्वाइंट पेपर जो है यह दो या दो से अधिक सरकारों की संयुक्त रिपोर्ट या प्रकाशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांडों को वश में करने का खेल जल्लीकट्टू किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो देखिए जल्लीकट्टू जो है यह प्रसिद्ध है तमिलनाडु में, यानी इसका right answer option C. Jallikattu Tamil Nadu के ग्रामीण इलाकों का एक परंपरागत खेल है जो पोंगल त्यौहार पर आयोजित कराया जाता है और जिसमें बैलों से इंसानों की लड़ाई कराई जाती है। इस खेल में सांडों को अपने वश में करना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु था, यानी बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु क्या था? तो वह था शेर, ठीक है। 1972 तक भारत का राष्ट्रीय पशु शेर था, उसके बाद 1973 से बाघ को राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, इसरो किसका संक्षिप्त रूप है, यानी इसरो का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसरो की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, 1969 में, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? के सिवान है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, हीमोग्लोबिन क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन जो है यह आरबीसी में उपस्थित एक प्रकार का प्रोटीन होता है। हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो हीमोग्लोबिन की कमी से एनीमिया हो जाता है। अगला प्रश्न है, इंडिका के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मेगास्थनीज, ठीक है। इंडिका नामक पुस्तक की रचना किसने की है? मेगास्थनीज ने की है। मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। वह भारत में कई वर्षों तक रहा तथा अपने अनुभव से जो उसने भारत में देखा उसका विवरण इस पुस्तक में किया है, इंडिका में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, ठीक है, यानी इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। संविधान के अनुच्छेद 233 में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में प्रावधान दिया गया है। इसके तहत राज्य में जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, पदस्थापन यानी ट्रांसफर तथा पदोन्नति, प्रमोशन इत्यादि उस राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य के उच्च न्यायालय से परामर्श के पश्चात की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा? तो यह कथन कहा था बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह प्रसिद्ध नारा भी इन्हीं का है, बाल गंगाधर तिलक का ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो बिग बैंग एक आधुनिकतम परिकल्पना है जो ब्रह्मांड की उत्पत्ति को वैज्ञानिक आधार पर स्पष्ट करती है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन जॉर्ज लेमेत्रे ने किया था, ठीक है। बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? जॉर्ज लेमेत्रे ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस वीडियो का last question, world happiness index 2019 में भारत का स्थान है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में भारत का स्थान 140वां है। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में भारत को 140वां स्थान दिया गया है, यानी भारत खुशहाल देशों की रैंकिंग में कितने नंबर पर है? तो 140वें नंबर पर है, ठीक है। इसमें टोटल 156 देशों को शामिल किया गया था। इस 156 देशों की सूची में पहले नंबर पर कौन है? तो वह है फिनलैंड, ठीक है, यानी फिनलैंड के लोग विश्व में सर्वाधिक प्रसन्न हैं। पाकिस्तान सड़सठवें नंबर पर है, पाकिस्तान सड़सठवें नंबर पर है। अच्छा, वर्ल्ड हैप्पीनेस डे यानी विश्व प्रसन्नता दिवस कब मनाया जाता है? इसी दिन यह रिपोर्ट जारी हुआ था वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2019। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस डे कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 20 मार्च को, ठीक है, 20 मार्च को। तो आप इसे भी याद रखिएगा। अंत में आपके लिए क्वेश्चन है, तमाशा किस राज्य की लोक रंगमंच शैली है? तो इसका सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक तथा Share जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks For Watching.